कुछ टाइम पहले मैंने आपके साथ ये बेबी कार्डिगन शेयर किया था बहुत ही प्यारा सा कार्डिगन था ये और इसका ये था जीरो से लेके एक साल तक के बच्चे के लिए और इसका फ्रेंट सॉक्स और इसकी टोपी रह गए थी बनाने को तो वह मैं यहां पे इसकी जुराबें जो हैं वो आपके साथ यहां पे शेयर कर रही हों तो फ्रेंट्स आप इसको जुरूर देखना और चलिए फिर इसकी जुराबें जो हैं हम बनाना शुरू करते हैं और यह अगर आपको पसंद आती है तो फ्लीज वीडियो को लाइक और शेयर शुरूर करें तो चलिए फिर इसकी जुराबों को बनाना शुरू करते हैं यहां पे देखे मैंने कुछ बनाके रखा हुआ है जिसका मेजर्मेंट मैं आपको देटी हूई यहां पे यह यहां पर मैंने सलाई पे जो फंदे कास्टोन किये हैं बहुत सिंपल सिंगल दागे से इसमें फंदे मैंने डाले हैं और यह रखा है हमने यहां पे 30 फंदे मैंने यहां पर डाले हैं यह हमने जीरो से लेके एक साल तक के बच्चे का बनाना है अगर आपको ज़्यादा बड़े बच्चे का बनाना है तो यहाँ पे 40 फंदे भी ले सकते हैं उससे बड़े बच्चे का बनाना है तो 50 फंदे ले सकते हैं तो इस तरीके से मैंने ये वाला जो जुराब मैं बना लिए इसको आप बड़ा को भी बना सकते हैं ये वाला स्टाइल जो है तो वैसे दूसरी तरह कि मैंने पहले बहुत सारे शेयर किये हैं कई तरह की बच्चों की सॉक्स बनाए हैं बहुत सारे हैं मेरे चैनल पर आप देख सकते हैं चुट-चुटी बूटी है बच्चों की लेकिन ये वाला जो है थोड़ा अलग है और है बहुत सिंपल है तो इसको आप अपने लिए भी बना सकते हैं तो यहां पर मैंने ये छे महिने से लेके जीरो से लेके एक साल तक के बच्चे को ये जुराव जो है अराम से आएगी तो यहां पर मैंने रखे हैं 30 फंदे और धागा भी थोड़ा सा थिक है फ्रेंट्स ये लेकिन बेवी बूल है बहुत सॉफ्ट है ये तो अगर आपके प वरीख होती है भहुत पतलीवी होती है तो इसको मैं दसनंबर की सलाईयाань पर यहां पर बना रही हूँ तो यहां पर देखिए इसका जो मैंने बार्डर बनाया है वह मैं आपको यहां पर जरे करके बता देखती हैं कि इसका बार्डर मैंने दो इंचuesto के इश करीब है एक- चुटा वड़ा जैसा भी आपको पसंड हो और 8 सलाइएं जो हैं इसके बाद 1 इंच यहां से यहां तक मैंने इसको बना है, टोटल 8 सलाइएं मेरी इसमें लगी है, यह lगी, आईए, अगर आप इंची टेसे नापोगे, इक इंच नापोगे, अगर आपका धागा इससे पतला है ना, तो आपको 10-12 लाइया आपकी एक इंच के लिए करनी पड़ेंगी क्योंकि ये धागा थोड़ा सा थिक है तो इसमें एक इंच के नाप के अनुसार यहां पे 8 लाइया इसमें आई हैं तो इस तरीके से आप बना सकते हैं इसमें अब हमना दूसरा धागा यहां पे आड़ करेंगे तो यहां पे मैंने आपने जो स्वेटर में देखा होगा इसका जो कार्डिगन है उसमें आपने देखा होगा कि मैंने यह वाला कलर वहां पे यूज किया है तो इसको ही मैं यहां पर भी उस कर रही हूँ, तो जो हमारे यहां से स्टार्टिंग से हम यह वरा धागा आप स्टार्ट करेंगे, आठ सलाइयों के बाद, तो यहां पर देखेगा, यह धागा जो है न मैं यहां से स्टार्ट कर रही हूँ, इस धागे से हम आगे फंदे जो यह दस नमर की स्लाइएं पर फ्रेंट्स में यहां पर बना रही हो और यहां पर अब हमने 15 फंदे बुनने हैं तो 2, 4, 6 होगे यह 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 यानि आदे फंदे हमने बुनने हैं इतने आप यहां पर रख रहे हैं अगर आप 40 रख रहे हैं तो आपको 20 फंदे इदर छोड़ने हैं और 20 फंदे आपको इदर बुन लेने हैं और यह जैसे देखे मैंने 30 फंदे लिए हैं तो 15 फंदे मैंने इसमें यहां पर बुन लिए अब हम यहीं से ही वापस मूड जाए पर फंदे को सिल्प करेंगे और यही सीधे फंदे एक बार फिर से बुन लेंगे सीधी साड़ से भी एक बार यहां पर बुन लेंगे कि लास्ट तक हमने इनको 15 फंदा गशे बुनना है कि कि हमारी दोस लाईया हो गेए एक में हमने धागा चड़ाया इस पे और दूसरी सलाई हमने सिंपल यहां पे बुन ली अब फ्रेंट्स यहां पे देखेगा अब हमने देखे यहां पे क्या करना है जो यहां पर स्टार्टिंग में पहले दो फंदे है ना यह मैं उल्टी साइट से यहां पे बना रहे हूं इस तरफ का ठीक है तो यह जो पहले दो फंदे हैं इनको एक साथ लेंगे और दो का हम एक कर देंगे उसके बाद आगे के जो तेरा फंदे हैं उनको हम ऐसे ही बुनेंगे 13 ने बुनेंगे 11 फंदे बुन लेंगे यहांपे और इस ठाग़े को हम ऐसे सेट कर देंगे थोड़ा सा याँपर लास्ट के 2 फंदे जब बच चाहएंगे न वहाँ तक हमने इसको ऐसे ही सिधा-सिधा बुन लेना है सुरी उल्टी साइड से उल्टा उल्टा बुनना है सीधी साइड से सिदा सिदा बुनना है यह देखे अब यहाँ पे यह दो फंदे बच के हमारे पास ठीक है इन दो फंदों को भी अब हम एक साथ यहाँ पे बुन लेंगे तो मैं यह उल्टी साइड से ही दागा स्टार्ट किया है और उल्टी साइड से ही इसमें घटाई जो है वो डाल रही हूँ तो यहां पे देखे अब हमने दो फंदे यहां पे कम किया तो फंदे यहां पे बनाए यानि एक फंदा यहां पर कम किया तो इस सीधी साइड से जो सलाई है इसको ऐसे सिदा सिदा बुनते हुए एंड तक जाएंगे और अब फिर हम यहां से मोट जाएंगे तो अब फिर फ्रेंट्स यहां पर हम देखेगा यह जो दो फंदे हैं पहले वाले इनको फिर से हम कम कर लेंगे जो पिंक दागा है वो नहीं लेके जाना पिंक दागे को हम यहीं चोड़ेंगे तो एक फंदा हमने यहां पर कम कर लिया दो को हमने एक साथ बुना हर तीसरी सलाई में आपने फंदा जो है वो यहां पर कम करना है अब उस तरफ भी हम एक फंदा कम करेंगे यानि लास्ट के दो फंदे हैं उनको एक साथ हम पुनेंगे ऐसे ही आप बड़ों के लिए भी बना सकती हैं यह डिखिए दो का यहके हम ने एक कर दिया तो इस तरीके से आप जैंट्सके जो जुराबे हैं वो भी आप यहाँ भी बना सकते हैं अब यहां पर सीधी साइड से कुछ नहीं करना फंदा स्लिप करना है और सारे फंदे जितने फंदे बचे हैं उनको सीधर से दबोना है आपने इस तरह से सीधी साइड से नहीं करना अगर आप सीधी साइड से स्टार्ट कर रहे हैं तो सीधी साइड से ही करें ठीक है मैं यहां पर उल्टी साइड से धागा लगाया तो उल्टी साइड से मैं इसको बना रहे हैं पिर उल्टी साइड पे आगे तो एक फंदा इदर से कम कर लेंगे, तो का एक कर दिया, और फिर से आगे के फंदे, लास्त के दो रहने तक हम ऐसी ही बुन लेंगे, अभी दो फंदे बचे हैं इन दो का हम यहां पर एक कर लेंगे इस तरह से तो यहां पर एक दो तेन चार यानि आठ भी नो फंदे बागी हैं तो आगे का फिर सीधी साइड से इसको स्लिप करेंगे और इस तरह से सीधे-सीधे बुनते हुए इसको हम आगे तक लगे जाएंगे फिर उल्टी साइड पर आएंगे तो फिर दो फंदे और कम करेंगे देखे इस तरह से अब यहाँ पर एक दो तीन चार एक फंदा यहाँ पर कम हो गया उसके बाद इस तरह से ही बुनेंगे अब यह दो फंदों का एक हो गया अब फ्रेंट्स देखे यहाँ पर कितने-कितने फंदे हमने एक साइड पर कम किये हैं यह फंदे जो है एक तू तीन-चार यानि सात फंदे हमारे पास यहाँ पर बचके तो अब हम सीधी स्लाई ऐसे बुनेंगे जैसे हम बुन रहे थें, लेकिन अब हम फंदा कम नहीं करेंगे इसमें, ठीक है, तो यह देखे, उस्तरा से हमने यह बुन लिया, यह बुन लिया अब आपने क्या करना है कि साथ फंदे रहने देने हैं आपने इस छोटे जुराब के लिए बड़े का होएगा तो उस हिसाब से आप हिसाब लगा दीजिएगा कि आपको यहां पर एड़ी जो है वो कित्ति बड़ी चीए हमने बना रही है बनाई है यह एड़ी तो यहां पर देखिए अब हमने फंदे उठाना शुरू करने हैं तो जो आपने दो फंदे एक साथ बुने हैं वहीं से ही आपने फंदा जो है वो उठाना है तो यह हमने जहां पर दो फंदे बुने थे वहां से हम फंदा उठाएंगे यहां पे यहां हमने दो का एक किया था तो यहां से हम एक फंदा उठा लिया ऐसे करके अब जैसे जैसे हमने घटाई की थी सेम वैसे वैसे ही हमने यहां पे फंदा उठा लेना है अब मैं सीधी साइट से उठा रही हूँ तो ये slip किया ये देखे यहां पर बाकी के सारे फंदे उल्टे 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 गुन लेंगे अब जैसे जैसे घटाई की थी वैसे वैसे ही एक फंदा वही फंदा उठा लेना है जहां से आपने कम किया था इस तरह से ही अब यहां देखो आपने ऐसे करके यहां पर पुन लेना है यह देखे तो एक फंदा इदर से उठाए एक इदर से उठाए अब यह बना लिया अब इसको ऐसे slip करेंगे और आगे बुनते वे चल जाएंगे और फिर जब दुबारा आएंगे तो फिर हम यहां पर फंदा उठाएंगे तो इस तरफ जो है हमने सीधी साइड से ही उठाया था उस तरफ भी सीधी साइड से उठाए यह देखे यहां पर फिर यहां पर एक फंदा कम करेंगे तो हर तीसरी सौरी कम नहीं करेंगे उठाएंगे तो यहां से हमने फंदा उठाया तो बीच में एक फंदा यहां पर द इसको भी हमने बुन लेना है, इसी तरह से, यहां पे दो का, एक किया था, वही हम यहां पर, इसको इस तरह से उठा लिया, तो इस तरह से ही, अब हमने इसको उठा लेना है, जैसे जैसे हमने, हमने अपने पूरे फंदे कर लेने हैं, यहां पे पंदरा, जितना जितने फंद अब यह सारे बुन लिए यहां तक और इधर भी सीधी साइट पे घूम के एक फंदा ऐसे उठा लेंगे तो यहां पर आपका फंदा यह रहा यहां पर हमने दो काई किया था इसको अब हमने ऐसे उठा लेने इस तरह से तो यह अब हमने न सारे फंदे जितने भी हमने बुने हैं उसी तरह से हमने अपने 15 फंदे जो हैं इनको कम्प्लीट कर लेना है तो यह मैं ऐसे ही उठा लेती हूँ फिर एंड में आपको दिखाती हूँ कि लास्ट में जो फंदा बचता है यह कैसे हमारा बने गए यहां तक मैं उठाती हूँ यह तो देखिए ब्रेंट्स यहां पर लास्ट में भी हमने अब यह फंदा यहां पर उठा लिया बिलकुल 15 फंदे हमारे यहां पर आ चुके हैं तो अब हमने इस तरह इस तरीके से इसको स्लिप करना है पहले फंदे को और इनको हमने आगे तक ऐसे सीधे-सीधे बुन लेना है जो जो फंदा आपने खटाया है वही फंदा उठा लेना है तो आपके लिए इजी हो जाएगा और जो मेरे बिगनर्स फ्रेंड है उनको जिनको अभी नय-चीखेंगे उनके लिए अगर ऐसे फ्रेंट्स रहा भी जाता है थोड़ा सा आगे पीछ हो जाता है तो कोई दिकत नहीं होती तो जैसे यहां पर हमने पूरा पूरा ठालिया अगर आपको लगता है कि आपका यहां पर गैप रह रहा है तो आप इस तरीक किसे कर सकते हैं ने तो यहां पूरे फंदे हैं लेकिन ऐसे उड़ा आपने एक फंदा ऐसे उठाया और जो आपका यह वाला फंदा है नहीं जैसे हमने लास्ट वाला फंदा यहां पर भुना, यह यह फंदा है इसको आप ऐसे उतार लेंगे और अगर आपका रह गया वाई चांस, तो आप एक साथ यहां पर बुन लेना है दोनों को ही आपने एक साथ बुन लेना है यहां पर और आपका जो gap है वो खतम हो जाएगा इस तरह से जैसे दो का आपने एक ही कर दिया एक तरह से तो यहां से जो यहां पर जो space था वो नहीं रहा आप space है न लेकि में पास यहां space नहीं था मेरा यहां पूरा पूरा था तो मैं यहां पर अपना वो ही एक फंदा यहां पर रख रही हूँ ठीक है तो इस तरह से आप कर सकते हैं अगर आपको लगता है कि यहां पर थोड़ा सा hole रह रहा है आप से फंदा जो है वो उपर नीचे उठीया है तो कोई बात नहीं आप इस तरह से दूसरे फंदे को भी साथ में उठा दीजेगा और उसको दो का एक कर दीजे जो आपका यह वला फंदा है उसके साथ आप इसको घटा दें तो फंदे भी पूरे-पूरे रह जाएंगे और यहां पर गैप भी नहीं रहेगा इस तरह से आप यहां पर कर सकते हैं यहां भी ऐसे कर सकते हैं और यहां पर भी आप ऐसी कर सकते हैं तो यह देखिए हमारे यहां पर बच्चे की जो बूट की एडी है ना वो यहां पर बनके आ गई है देखे इस तरह से जैसे रडिमेट सॉक्स में रहती है ना उसी तरह से यह देखे यह हमारी जो एडी है वो बनके आ गई है तो अब हमने यह दागा जो है इसको यहीं चोड़ना है और बाकी जो है बनाते हुए दूसरे दागे से इस है इसमें बेस कलर है उसको ही यहां पर लगा देंगे तो सारे फंदेयर तक उल्टे-उल्टे बनाते हुए चलेंगे फिर मैं आगे दिखाते हूं आपको ही आगे हमने अंगुठे के पास का जो पंजा बोलते है जिसको वो भी इसमें बनाना है तो वो हम किस तरह से देखे यह सारे फंदेयर अब आपको यहां भी लगता है कि कोई गैप साथ हो रहा है यहां पर तो वो भी आप उस तरह से ही कर सकते हैं जैसे मैंने आपको यहां पर बताया कि जैसे यहां पर थोड़ा सा गैप दिख रहा है ना तो यहां से फंदा उठाईए आप यह और फंदा बड़ा भी नहीं इसी को ध्यान रखे हैं पर जो उठाना है फंदा वो अकेला नहीं बुनना दूसरे फंदे के साथ आपने बुन देना है तो उससे क्या होगा कि जो बीच में यहां पर एक जाली जैसी बन रही थी वो नहीं बनेगी फंदा उठाके साथ वले फं लाई में इनको यूज कर सकते हैं इससे तो अब हमने इसको थोड़ा सा बनाना है तो मैं आपको बताती हूं कि इतना को बनाना है फिर भी आपने नहीं 16 लाइयां बुननी है और यह पर दो इंच की करीब बुनना है इंची टेप से नापेंगे तो 2 इंच और आपे बुनन तो इस तरह से मैं यह बुन लेती हूं सीधा से दय बुनना है सीधी साइट से सीधा और उल्टी साइट से उल्टा यह तीस फंदे जो है इनी को हमने बार-बार बुनी जाना है फिर आगे हम यहां पर पंजा बनाएंगे इसका पैर का अगला हिस्सा अंगुठे और उंगलिय है जो भी बच्चे का कार्डिगन स्वेटर कुछ भी बना रहे है न तो उसमें जो डिजाइन है अगर आप वो डिजाइन बीस में डालना चाहते हैं इस जगह पे तो भो भी आप यहां पर डाल सकते हैं जैसे मैं यहां पर प्लेन बुन रही हूं वही डिजाइन आप यहा पर डाल सकते हैं, तो मैं यह बना लेती हूँ, थोड़ा सा फिर उसके बाद बताते हूँ, तो देखिए friends, हमने यहां पर इसको बना लिया, यह दो इंच के करीब, और दो इंच बना लिया, और 16 लाइयां मैंने यहां पर बना ली, क्योंकि यह मैंने ऐसे यहां से गिन के, य कि इसका पंजा कैसे बनाना है, तो यहां पर देखिए, आपने एक चीज का ध्यान रखना है, कि आपने अगर इस साइड को, यह देखिए जुराब के इस तरफ को हमने बनाई है एडी, तो पंजा जो है वो इस साइड बनेगा, same साइड नहीं बनेगा, यह दर को नहीं बन इस साइड को नहीं बनाना, एडी बनाई है उस तरफ को नहीं बनाना, इस साइड को बनाना है आगे चलके, तो वो हम अब यहां से स्टार्ट करेंगे, ठीक है, बस इतना सही है, इसमें और तो ऐसा कुछ भी नहीं है, same वैसी बनाना है, जैसे हमने नीचे से एडी बनाई ह वैसे ही इसको बनाना हैं हमें. तो यहां से हम नगा लगा रहे हैं. दूसरा वाला जो हमने पर यहीं बंजे के लिए लगा रहे हैं. पार के अगली हिस्से के लिए. तो इनको भी हम यहां पर 17 pré cust जो हैं. यहां पर इसी नगा बंजे से बोलेंगे. दूसरे कलर से, अपने सेकिंड कलर से आप एक रंग से भी इसको बना सकते हैं और दो कलर से भी बना सकते हैं और बीच में कोई मल्टी कलर देना चाहते हैं तो वो भी आप दे सकते हैं तो यहाँ पर 15 फंदे मैं यहाँ पर बुन लूँगी से प्लेन प्लेन, जैसे हमने दूसरे पे बुने और उस पर फ्रेंट हैं हमने कम किये थे आट फंदे दोनों साइट से टोटल आट फंदे हमने कम किये थे 1,2,3,4,5,6,7 और ये 15 कलरे ठीक हैं तो यहाँ पर यह हमने अब छोड़ दी और यहीं से हमने मुड़ जाना है जैसे हमने एड़ी बनाई सेम तो सेम वैसे ही हमने इसको बनाना है तो पहले फंदे को हम स्लिप करेंगे और आगे इसको हम अगर आप सीधी साइट से धागा लगाना चाहते हैं तो आप धागे को यहाँ छोड़िएगा इधर से बनाते हु आपने बड़ों की जराब बनाएं चोटे की बनाएं तो ये इस तरह की जराबे बनेंगी वो opposite side बनेगा इधर बनेगी AD तो इस side बनेगा आपका पंचा इस side AD और इस side पंचा बनेगा इस तरह से ध्यान रखें जराब बड़ी हो चाए चोटी हो तरीका यही रहेगा अब हम यहाँ पे फंदा जो है वो कम करना शुरू करेंगे तो यहाँ पे दो का एक और आगे last में जाके भी हम दो का एक ही करेंगे इस तरीके से ही हम जब तक हमारे उपर 7 फंदे नहीं रह जाते तब तक हम कम करेंगे यानि दोनों साइड से 4-4 फंदे जो है वो कम करेंगे तोटल 8 फंदे हमने यहाँ पर कम करने हैं यह यहाँ पर देखे इस तरह से और जितने बड़े बच्चे का बनाएंगे जादा फंदे होंगे तो उसी हिसाब से आपने यह जो फंदे हैं जैसे मैंने यहाँ साथ रख आठ रखने हैं, नौ रखने हैं, इसे इसे रखेंगे आप, ठीक है, आठ रखें, दस रखें, ऐसे करके, हिसाब लगा लेजिएगा, कि कितने फंदे यहां पर एड़ी कितनी चोड़ी होती जा रही है, उसी इसाफ से, बड़े बच्चे की तो बड़ी हो जाएगी, चोटे बच्चे की चोटी सी होगी, एक साल का बच्च तो बहुत ही चोटा सा रहता है, 0-6 मन्त, बहुत ही चोटा बएब होता है, उसकी तो जम्हीं चोटी सी यड़ी होगी, बिल्कुल, तो उसी इसाफसे उसके लिए 7 फंदे काफी हैं लेकिन बडे बच्ची के लिए आपको थोड़े से जाधा रखने पड़ेंगे तो यहां पर देखिये फिर से हम यहां पर एक फंदा कम करेंगे और एक फंदा ही उस तरफ को कम करेंगे सेम बनाना वैसे ही है जैसे हमने वो बनाया अपना पीछे एडी उनाई इसी तरीके से पंजे को भी आप यहां पर बनाएंगे तो फिर यहां पर फंदा हमारा कम हो गया तो दो फंदे कम हो गए टोटल चार फंदे कम हो गए हमारे ठीक है दो बार हमने इसको कम किया इसी तरह से यह कम करते करते यहां पर जब साथ फंदे रह जाएंगे तब तक मैं आपको फिर यह बना लेती हूं फिर आगे आपको दिखाते हूं कि इसको जॉइंट कैसे करना है और इसको सिलना कैसे है वह आपके बता देते हूं आपके करके ठीक सबस्क्राइब करें तो अब बचके हमारे पास यहां पर साथ वंदे दो चार शाय और एक साथ तो अब हमने यहां फंदे उठाना शुरू करने एक स्लाई वे लगा दी है उल्टी उल्टी साइट से हम फंदे कम कर रहे थे तो यहां पर देखे इस पर हमने कोई फंदा यहां पर कम नहीं किया था यहां पर और यह हमने यहां पर फंदा कम किया था तो इसको हम ऐसे उठा लेंगे यहीं से मूट जाएंगे इसको ऐसे slip करेंगे और आगे के फंदा को उल्टा उल्टा बनेंगे फिर end में जाके फिर से सीधी तरफ से फंदा उठा लेंगे क्योंकि ऐसे इस स्बार को उठाएंगे न तो गलट ओजाएगा दूसरी साड़ को ठीक है एसे उठा सकते हैं पर आपको ऐसे बुनना है यह देखें एसे उठा लेकिन ध्यान से उठाएं क्योंकि उल्टी साइड को ना बुने फिर वो गलत हो जाएगा ठीक है तो पहले फंदे को स्लिप किया और बाकियां को हमने ऐसे ही बुन देना है जैसे हम बुन रहे थे तो इस तरीके से ही न अब हमने जितने फंदे करना है और वीडियो प्संद आती है तो प्लीज सब्सक्राइब कीजिए का फ्रेंड्स यहां पे अब देखें यह हो गया यहां पे दो फंदे हैं तो ऐसे उठाएंगे और यहां से भी आम एक फंदा जो है वो इस तरह से तो अब मुट जाएंगे पिछे सारी सिलाई उल्टी उल्टी करके बुनेंगे देखे फ्रेंड्स यहां पे हमने फंदे जो है इस तरह से उठा लिए पूरे 15 फंदे हमारे हो गए इस तरह के से अब हम आ जाते हैं इसकी यहां पर जैसे लास्ट में आगे ना तो अब हमने इस तहागे से ही बुनाई शुर यह जो धागा दूसरा वाला है इसको अब हम यहां से काट देंगे अब इसकी जरूरत नहीं है यहां से इसको बुनते हुए जाएंगे उल्टा उल्टा बुनेंगे जहां तक हमने यह 15 फंदे बुने हैं उसी तक और उल्टा उल्टा हमने बुन लिया उसके बाद यहां पे देखें यहां पे देखें आपको लग रहा है ना गैप जैसा दिख रहा है ना थोड़ा सा तो यहां पे फिर हमेने जैसे बताया था एक फंदा हम ऐसे उठाएंगे और इसके साथ हम इसको इस तरह से यहां का गैप जो है वो खत्म हो जाएगा तो अब हमने क्या करना है अब फ्रेंट्स हमने इसको बंद कर देना है क्योंकि यह हमारा बन चुका यह पंजा बन गया पूरा ठीके तो इसके लिए अब हमें एक सलाई की ज़रूरत और पड़ के लिए तो उसके लिए अब हम क्या करेंगे यहां पर दिये इस तरह से आपने इस को ने से बुंते हुई यां तक आगे आदे पे ठीक है उसके बाद इसको हमने ऐसे रख लिया अब एक सलाई और लेंगे यहां पर सेम नंबर की स्लाइल लेजिएगा और उसके बाद यहां से एक फंदा इधर से उठाएंगे और एक फंदा हम इधर से उठाएंगे और दो का हम एक कर देंगे जैसे हम स्वेटर के शोल्डर जोड़ते हैं न उपर से वाइंड आफ करते हैं सेम उसी तरह से हमने इसको भी दोनों सेट से एक एक फंदा उठाना है और उनको फिर एक बना देना है दो का और उसके बाद जो एक पच्टा है वो एक के उपर से एक पास कर देना है तो आपका इस तरह के से घटाए जो है वो इसकी हो जाएगी ज़ादा Teit नहीं घटाना ऐसे हलके हाथ हों से आपने इसको घटाना है इस तरह से एक पंदा इस स्लाइस से लिया एक पंदा से दोणवे से एक इक फंदा लेने के बाद आपको इस तरीके से इसकस क crach करनी है लेक्टे ऐसे तो का हम एक करते जाएंगे इसी तरह से हमने सारे फंदे इनको वांड अफ कर देना है और एंड में अगर आपका धागा उपर की तरफ बच गया है तो आप इधर से चोटा सा दागा काट दीचेगा अगर दागा उपर की साइड नहीं वच्चा है थोड़ा साइड दागा है बॉर्डर के पास तो आप यहां पे लंबा दागा चोड़के सिलाई के लिए उतना दागा आप रखेगा बस इस तरीके से ही जुराब जो है बन जाएगी और बहुत ही प्या कि इस तरीके से अभी एंड में दो फंदे हैं हमारे पास तो इनको भी हमने ऐसे दो का एक कर दिया एक स्लाई को हटा देंगे और इस से हम इसके साथ इसको ऐसे यह कर देंगे यह दागे को भी हम यहां पर कट कर देंगे और अब हम इस दागे को भी थोड़ा सा ही यहां पर रखेंगे वाकी हम कट कर देंगे क्योंकि मेरे पास दूसरी सट से लंबा दागा है तो यह जो हमने पंदा यहां पे छोड़ा उसके वीच में से इसको निकालेंगे ऐसे करके और इसको हम यहां पर यह दागा भी यहां से हटा देंगे इसको इसके साथ एक चोटी सी नोट लगा देंगे क्योंकि मैंने पहले नहीं लगाई थी देखिए इस तरह से अब ये हमारा ऐसी बनके आ जाएगा ये देखिए इस तरह से और ये आगया आपका नीचे की साइट इस तरह से ये बनके हमारा आगया सॉक्स ये देखिए ये देखिए इस तरह से तो देखिए फ्रेंट्स ये हमारा सॉक्स से बन गया और इसी तरीके से मैंने दूसरा भी बना के रखा हुआ है लेकिन यहां पे अब आप वीडियो को अगरेंट तक देखेंगे न तो आपको समझाएगा कि ये कैसे हमने इसको बनाया तो ये एक तो आपने ये सीख लिया कि इसको हमने इस तरीके से बनाया एक साइड ये लेकिन ये भी देखना पड़ेगा आपको अब दुबारा दूसरे सॉक्स में कि अपोजेट साइड रखेंगे आप जिस साइड ये रखा है दूसरी तरफ इस तरफ नहीं रखेंगे आप ये पर दूसरी नहीं रखेंगे आपको ये इस सामने रखेंगे आपको एक जैसा नहीं बनाना तो आपका इस सुराब पना रहें तो इस तरीके से रकना है आपको और एक एड़ी एक सेडot बनानी एठ बिच में आगे जाके आपने पंजाब नाना है तो इस तरीके से तो अब मैंने ये धागे में से सुई जो है वो यहां डाल दी है और अब हमने इसकी सलाई कर देनी हैं तो यहां से हम उपर से इसको सिलना शुरू कर देंगे आप जैसे भी सिलते हैं वैसे सिल लीजेगा मैं सीधी स से स्लाइ जो है वो करती हूं तो इस तरह से पकड़ेंगे हम इसको और यहां पर शुरुव में तो ऐसे दो कर टांक के यहां लगा देंगे ताकि मजबूती हो जाए और उसके बाद एक टांका इदर से उठाएंगे और एक टांका ही हम इदर से उठाएंगे सीधी साइड से ऐसे बनाते हुए चाहेंगे आगे तक और इसको इस तरीके से ही एंड तक जो है वो सिल लेंगे सिलना तो अब फ्रेंट्स को आता ही होगा हो सकता है कुछ फ्रेंट्स नहीं हो जिनको नहीं आता होगा तो वो इस तरह से सिल सकते हैं सीधी साइड से सलाई करना बहुत सुंदर रहता है साब सुतरी सलाई हो जाते है सीधी साइड से बस कुछ भी नहीं करना एक टांका इधर से उठाया एक टांका उदर से उठाया एसे करके और उसको एक बरावबर खीच दे रहें भर ध्यान यह देना है कि जैसे बॉर्डर है थो बॉर्डर तक इसको ऐसे मिलाएं आगे पिछे न करें और स्ढ़िसाद से यह भी इहली देख सकते हैं से कोई स्ट्राइप डाली है दूसरे धागेगी तो वो भी आपस में मिलानी होती है आगे पीछे नहीं सिलना होता तो इस तरीके से न मैं इसको सिल लेती हूँ फिर आपको दिखाती हूँ कि ये कैसे लग रहे हैं हमारे सॉक्स दोनो देखिए हमारी सॉक्स जो है बच्चे की बनके बिल्कुल तयार हो गई दोनों सॉक्स देखिए इस तरह से अब सिलाई देखिए न एक साइड को आईए दोनों की अंदर की साइड को अंदर की साइड को आईए अगर आप इसको ये जो पंजा और एडियों में फरक करते हैं तो एक side को slide नहीं आएगी, फिर आपकी एकई अंदर को आएगी और दूसरे की बाहर की side को आएगी, तो ये धिहान रखिएगा कि आपको जो बनाना है तो opposite side पे बनाना है ये, इस तरीके से ये देखे, तो ये हमारे देखे इस तरीके से और एक मैंने और बना के रखे हैं अभी मैंने कुछ ताहिं पहले ही बिली वाली वो डाली है ना किटी स्वेटर डाली है एक किटी कार्डिगन तो उसके साथ कभी मैंने यहां पर ये बना के रखा हुआ है ये बड़ा है ये डेट से दो साल के बच्चे का है देखिए इसमें रखे हैं मैंने 36 फंदे हैं कि वाले और ये 30 फंदों का है तो आप देखिए जैसे आप आपका बच्चा बड़ा होता जाएगा उसी इसाफ से आप फंदे जो है वो बढ़ा दीजिए बहुर बड़ा बच कितने प्यारे बनके आये न ये तो नहीं तो आप इनको जूरूर ट्राई करें टांज ये अप जूरूर ट्राई करें और आपको वीडियो संदा है ऐसो लाइक ये जरूर करें तो फिर रinker मिलते हैं एक और वीडियो में जल्दी ही थैंक्यू